हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि आप अपना rmoney के साथ में demat account पाँच मिनट में कैसे खोल सकते हैं। तो आज हमारे साथ में आपका नाम क्या है?
ऋषभ
ऋषभ वर्मा जी बैठे हुए हैं। इनका हम अकाउंट खोल के दिखाएंगे कैसे अकाउंट खोल सकते हैं सिर्फ पाँच मिनट में। तो सबसे पहले आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है rmoney India dot com पर। यहाँ पे जाने के बाद में आपको ये थ्री लाइंस दिख रही हैं, इस पर टैप करना है। यहाँ पर आपको 5 मिनट अकाउंट ओपनिंग का लिंक मिल जाएगा, आपको उसके ऊपर टैप करना है। इसके ऊपर टैप करने के बाद में यहाँ पर आपको अपनी डिटेल भरनी रहेगी, बेसिक डिटेल भरनी रहेगी। अपनी ईमेल आईडी बताइए, अपना ईमेल आईडी और अपना फ़ोन नंबर डालने के बाद में यहाँ पे Submit करना रहता है। Submit करने के बाद आपको यहाँ पर अपना पैन नंबर डालना रहेगा। यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी रहेगी। इसके बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड पे क्लिक करना है। इतना डिटेल फिल करने के बाद में आपके फ़ोन नंबर पर और आपके ईमेल पर एक ओटीपी आएगा, आपको वो यहाँ पर डाल के वेरीफाई करना रहेगा। मोबाइल नंबर वाला ओटीपी बताइए। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद में आपको कुछ वाला ऑप्शन आ जाएगा, कंटिन्यू टू डिजी लॉकर, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है और आपका डिजी लॉकर का साइट खुल जाएगा। वहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना रहेगा। यहाँ पर इसको चेक बॉक्स को क्लिक करने के बाद में आपको ऑथेंटिकेट आधार करना रहेगा। फिर आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर डालना है, आपको ये कैप्चा फिल करना रहेगा। फिर आपके आधार के साथ में जो नंबर रजिस्टर रहेगा उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद में आपने अपना जो डिजी लॉकर पे पिन सेट करा होगा वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। सारा प्रोसेस करने के बाद में आपको यहाँ पे डिजी लॉकर बोलेगा कि आप अलाउ करते हो rmoney को अपना डेटा देने के लिए, इसको आपको अलाउ करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट फेच करेगा ये, फिर आपका ये के वाई सी प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा आपके डिजी लॉकर के तरफ से। अब इसके आगे का प्रोसेस आपके rmoney की वेबसाइट पर कंटिन्यू हो जाएगा। अभी हमको यहाँ पर अब बाकी की डिटेल्स फिल करनी रहेंगी। ऑलमोस्ट सारी डिटेल्स फिल होती हैं और आपको बस केवल क्रॉस चेक करना रहता है कि सब कुछ सही फिल है कि नहीं है। यहाँ पर आपको अपना फादर्स नेम लिखना रहेगा, यहाँ पर आपको अपनी मदर्स का नेम लिखना रहता है, फिर आपको कंटिन्यू करना रहेगा यहाँ से। फिर देन आपको यहाँ पर अपनी बैंक डिटेल्स फिल करनी रहेंगी। फिर आपको अपना अकाउंट टाइप सिलेक्ट करना है, सेविंग अकाउंट है आपका, राइट।
हाँ सेविंग।
बाकी सारी डिटेल अपने आप ये फेच कर लेगा। यहाँ आपको वेरीफाई बैंक डिटेल्स करना है। यहाँ पर आपका बैंक सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। अब देन यहाँ पर हमको कुछ कुछ चीज़ें डिस्क्लोज करनी रहेंगी, आ, जैसे कि रेसिडेंशियल डिटेल, इंडिविजुअल, ठीक है, और ये इंडिविजुअल रेसिडेंट ही रहने देना है, हमको नेक्स्ट करना है यहाँ से। नेक्स्ट करने के बाद में आपको ये अगले टैब के ऊपर लेके जाएगा बैकग्राउंड डिटेल्स, आपका प्लेस ऑफ बर्थ पूछेगा, आपका ऑक्यूपेशन पूछेगा, आपका क्वालिफिकेशन पूछेगा, आपकी नेटवर्थ पूछेगा। यहाँ पे आपको अपना ट्रेडिंग एक्सपीरियंस डिस्क्लोज करना रहेगा, एक साल। यहाँ पर आपको कुछ कुछ इसके ये पॉइंट्स रहते हैं जो कि पढ़ने के बाद में यस नो करने रहते हैं। फिर यहाँ से आपको नेक्स्ट करना रहेगा।
यहाँ पर आपको अपने नॉमिनी ऐड करने रहेंगे। यहाँ पर आपको नॉमिनी के लिए, <clears throat> यहाँ पर आपको नॉमिनी तुरंत ऐड नहीं करना तो आप वो भी कर सकते। तो अभी के लिए मैं इसको कंफर्म एंड कंटिन्यू करूँगा बिकॉज भाई के पास में अभी इनके मॉम का आधार कार्ड या पैन कार्ड नहीं है, इसलिए हम इस, इसको continue and confirm and continue कर रहे हैं।
नहीं।
यहाँ से हमको प्रोडक्ट सिलेक्ट करना है। तो एज पर आवर डिस्कशन आपने बोला था कि आपको नौ रुपये वाला प्लान चाहिए, तो that is why मैं नौ रुपये वाला आपको सिलेक्ट कर रहा हूँ।
यस।
फिर हमको यहाँ पे सिलेक्ट करना रहेगा आपको कौन कौन से सेगमेंट में अपना अकाउंट एक्टिवेट करवाना है। तो जैसे कि आपने बताया आपको सारे सेगमेंट में अपना अकाउंट एक्टिव करवाना है। मैं आपको सबके क्लिक कर देता हूँ। फिर देन यहाँ पर हमको कम्युनिटी ट्रेड क्लासिफिकेशन में क्लिक करना है, फिर नेक्स्ट कर देना है। फिर देन आपको यहाँ पे कुछ कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने रहेंगे। सबसे पहले आपका एक लाइव फोटो खींचेगा। तो यहाँ से आ, मैंने अपना वेबकैम लगा के रखा हुआ है, तो यहाँ से मैं डायरेक्टली आपका एक फ़ोटो खींच सकता हूँ। लाइव फोटो क्लिक करने के बाद आपको बाकी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर डालने रहेंगे। डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पर आ, इसके बाद में ई साइन का फॉर्म आ जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करके आपको व्यू ए ओ एफ करना है, तो व्यू ए ओ एफ कर लीजिए, मतलब आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है आप उसको देख सकते हैं यहाँ पे जाके। ये आपका पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा, आप इसको खोल के पूरा पढ़ सकते हैं, मतलब देख सकते हैं आपने क्या क्या फिल किया है, क्या क्या नहीं फिल किया है। इसके नीचे आप जाओगे पूरा का पूरा आपका यहाँ पे डिटेल्स दिखेगा, ठीक है। इसको पढ़ने के बाद में आप यहाँ पर इसको कम कंफर्म में सबमिट कर दीजिए। अब यहाँ पर ई साइन का करिए, ई साइन ए ओ एफ, यहाँ पर आपको एन एस डी एल का वेबसाइट खुलेगा और वहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल के सबमिट करके ओ टी पी डालना रहेगा। और ये यहाँ पर ऊपर ये कि चेक बॉक्स होता है छोटा सा, कई बार दिखता नहीं है, तो यहाँ पर हमको क्लिक करना रहता है, उसके बाद ही होता है। आधार नंबर डालने के बाद में आपका ओ टी पी जाएगा, यहाँ पे आपको अपना ओ टी पी फिल करना है। ओ टी पी सबमिट करने के बाद में आपको फिर से उसी वाले पेज पे लेकर चला जाएगा। अब यहाँ पर आपको कंफर्म एंड सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब इसके बाद में अगर आपका कोई भी डॉक्यूमेंट रिजेक्शन आएगा या फिर आपकी कोई भी डिटेल इनवैलिड होगी तो हमारी टीम आपको खुद से कांटेक्ट कर लेगी और वो आपकी क्वेरी रिजॉल्व करवा के आपका अकाउंट खोल देगी। बाकी इसके अलावा आपको कोई भी डाउट या फिर कोई भी दिक्कत आती है आप हमको रीच आउट कर सकते हो। अभी के लिए चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में।